नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे RRB NTPC CBT one seventh phase exam के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों RRB NTPC CBT one का आंसर की कब तक जारी होगा और एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जा सकते हैं उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। और अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए कि मैं जैसे ही नया वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, मैं डिस्क्रिप्शन पे हमारे Telegram Channel का लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर आप Telegram Channel पर और Telegram Group में जुड़ जाइए। Telegram Group में rrb रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले आपको Telegram Group में अपडेट मिल जाएगा। सबसे पहले दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पे RRB NTPC CBT one seven phase के एग्जाम के बारे में, तो अभी तक rrb के ऑफिशियल वेबसाइट में सेवन फेज के एग्जाम के रिगार्डिंग कोई अपडेट नहीं आया है। जैसे कि आप सभी को मैं पहले बताया था कि आपका RRB NTPC CBT one exam जो सेवन फेज का एग्जाम है वो आपका अप्रैल के अंदर पूरा का पूरा खत्म कर लिया जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी तक rrb के ऑफिशियल वेबसाइट में इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट नहीं आया है। हो सकता है कि आने वाला एक या दो दिन के अंदर आपको अपडेट देखने को मिल जाए, नोटिस देखने को मिल जाएगा और उसी दिन जो है आप अपना सिटी, सिटी इंटीमेशन जो है वो चेक कर पाएंगे और उसके ठीक सात या तो फिर आठ दिन बाद आपका एग्जाम शुरू हो जाएगा। और दोस्तों जो एग्जाम बचा हुआ है हार्डली दो से तीन लाख या तो फिर उससे थोड़ा सा ज़्यादा होगा कैंडिडेट का एग्जाम बचा हुआ है और सभी एग्जाम, सभी कैंडिडेट का एग्जाम जो है वो आपका अप्रैल के अंदर ही पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे RRB NTPC CBT one answerkey के बारे में, जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता है RRB NTPC CEN zero three दो हज़ार उन्नीस यानी कि जो मिनिस्टेरियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम हुआ था, आपका एग्जाम पंद्रह तारीख को शुरू हुआ था और ये एग्जाम अठारह तारीख तक चला था। पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, चार दिन में एग्जाम पूरा कंप्लीट कर लिया गया था। आपका एग्जाम खत्म हो गया था अठारह दिसंबर को। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जो ये आपका rrb अजमेर का ऑफिशियल वेबसाइट है। rrb अजमेर का ऑफिशियल वेबसाइट में जाएंगे तो आपके यहाँ पे दिखाई देगा अपडेट सी एन जीरो थ्री दो हज़ार उन्नीस। और यहाँ पे जो दोस्तों आंसर की का अपडेट आया था आप यहाँ पे देख सकते हैं बीस फरवरी को, यानी कि दोस्तों लगभग जो है दो महीना बाद जो है आपका आंसर की के बारे में अपडेट आया था RRB NTPC C N zero three दो हज़ार उन्नीस के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आप अंदाजा लगा सकते हो, अगर आपका एनटीपीसी का एग्जाम अप्रैल के अंदर खत्म हो जाता है तो आपका आंसर की जो आएगा, आंसर की आपका आते आते एक दो महीना तो यहाँ पे लगेगा ही, मिनिमम दो महीना आपका लगेगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो आपका सी एन जीरो थ्री दो हज़ार उन्नीस जो मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का जो कैंडिडेट था बहुत ही कम था, फिर भी दोस्तों यहाँ पे दो महीना टाइम लग गया आपका आंसर की रिलीज करने में। और यहाँ पे दोस्तों लगभग अगर हम बात करें एक दशमलव एक पाँच करोड़ कैंडिडेट का एग्जाम कंडक्ट किया गया है, उनमें से अगर हम बात करें पचास प्रतिशत कैंडिडेट ने अगर एग्जाम दिया है, पचास से साठ लाख कैंडिडेट ने एग्जाम दिया है, तो इन सभी कैंडिडेट का एग्जाम जो है, पेपर जो है इसको एनालिसिस करते हुए आपको बहुत टाइम लगेगा। तो लगभग आप मान सकते हो कि मिनिमम जो है दो महीना आपका टाइम लग जाएगा आपका आंसर की आते आते। ये आपका जून महीना हो जाएगा तभी आपको आंसर की देखने को मिलेगा। यानी कि आपका जो एग्जाम खत्म अगर अप्रैल में हो जाता है तो आपका आंसर की जो आएगा, आंसर की आपको जून के एंड तक आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे RRB NTPC CBT one के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने जिस भी जिस भी शिफ्ट में एग्जाम दिया है, जिस भी फेज में, चाहे आप फर्स्ट फेज हो, सेकंड फेज हो या थर्ड फेज हो, आप कमेंट पे जाके आप जरूर आप अपना जितना भी आपने अटेम्प्ट किए हैं वो भी दोस्तों आपको लगता है कि आपका 100% या 90% प्लस आपका एक्यूरेसी के साथ आपको लगता है, तो आप प्लीज कमेंट पे जाके आप जितना भी अटेम्प्ट किए है वो आप कमेंट कीजिए। उसके बाद मैं दोस्तों एक डिटेल्स एनालिसिस वीडियो बनाऊंगा कट ऑफ के ऊपर। फिर भी दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने एनटीपीसी सीबीटी वन एग्जाम दिए हैं और 50 से लेकर 60 के बीच में वो भी 100% एक्यूरेसी के साथ आपने अटेम्प्ट किया है, तो आप सीबीटी के लिए तैयारी कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने 50 से लेकर 60 के बीच में एवरेज बता रहा हूं दोस्तों, ये जो मार्क्स है ये आपका जोन टू जोन वैरी करेगा, यानी कि दोस्तों हो सकता है किसी भी जोन में थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा कट ऑफ जा सकता है और किसी भी जोन में जो है दोस्तों आपका कट ऑफ कम जा सकता है। मैं आपको ऑन एवरेज बता रहा हूं, अगर आपने 50 से लेकर 60 के बीच में वो भी 95 प्लस एक्यूरेसी के साथ आपने अटेम्प्ट करके आया है, तो आप सीबी सीबीटी टू के लिए तैयारी कर सकते हो, क्योंकि आपका चांस बनता है कि आपका जो है सीबीटी वन क्लियर हो जाएगा। मैं इसके रिगार्डिंग एक डिटेल्स वीडियो बनाऊंगा, तो आपसे रिक्वेस्ट है आप जिस फेज में एग्जाम दिया है, आप जितना भी अटेम्प्ट किया है वो भी 100% या तो फिर 90 प्लस एक्यूरेसी के साथ आप कमेंट पे जाके कमेंट जरूर कीजिएगा। उसके बाद जो है मैं एक डिटेल्स में एनालिसिस वीडियो बनाऊंगा कट ऑफ के ऊपर। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपका जो सेवन फेज का एग्जाम है वो एग्जाम आपका अप्रैल के अंदर ही पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया जाएगा और इसके रिगार्डिंग अपडेट जो है आपका आने वाला एक या दो दिन के अंदर ऑफिशियल वेबसाइट में देखने को मिल सकता है। और जहां तक बात करें आंसर की, दोस्तों आंसर की आपका एग्जाम खत्म होने के मिनिमम दो महीना बाद ही आपका जारी किया जाएगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ऐसे ही पल पल के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।